Hello everyone, welcome to GK Nice. Friends, LT grade शिक्षक भर्ती के रिजल्ट को लेकर जो विवाद चल रहा है, यूपीपीएससी रिजल्ट घोषित नहीं कर पा रहा है, तो यदि यह विवाद से बचेगी तो चुनाव से ज़रूर प्रभावित होगी, क्योंकि चुनाव भी नज़दीक है, तो इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा lt grade शिक्षक भर्ती के परिणाम पर। तो ये आज की बड़ी latest news है। तो चलिए क्या यह latest news है इसको देख लेते हैं। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर क्लिक करना और उसके साइड में एक बेल आइकन आएगा, उसको ज़रूर क्लिक करना वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो लगभग आठ दफ़े अभ्यर्थियों के द्वारा क्रमिक अनशन किया जा चुका है रिजल्ट को लेकर, लेकिन यूपीपीएससी रिजल्ट घोषित करने का नाम नहीं ले पा रहा है। तो यदि यहाँ पर यह विवाद से बचेगी तो इसका इस पर जो प्रभाव चुनाव का ज़रूर पड़ने वाला है। तो lt grade शिक्षक भर्ती का परिणाम लिखित परीक्षा के सात माह बाद भी अधर में होने से इससे प्रभावित चयनित व भर्ती तेजी से करने की सरकारी मंशा पर विपरीत असर पड़ रहा है। यूपीपीएस यूपीपीएससी यानी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की मंशा है कि परिणाम कहीं से विवादित न हो, इसलिए इसे जारी करने में हड़बड़ी करना ठीक नहीं है। वहीं मार्च का महीना खत्म होते ही लोकसभा चुनाव के लोकसभा चुनाव शुरू हो जाएंगे। भर्ती के चयनितों की नियुक्ति लटकने के पूरे आसार हैं। तो यहाँ पर दिया गया है मार्च का महीना खत्म होते ही लोकसभा चुनाव स्टार्ट हो जाएंगे और जिसका असर lt grade शिक्षक भर्ती पर ज़रूर पड़ने वाला है। lt grade शिक्षकों के दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्ती के लिए लिखित परीक्षा उनतीस जुलाई को कराई गई थी। सात माह बीते हैं लेकिन परिणाम पर स्थिति अब भी स्पष्ट नहीं है। विधिक अड़चन बताकर यूपीपीएससी ने अभी परिणाम जारी नहीं किया है। इसके साथ ही वह यह भी कह रहा है कि परिणाम ऐसे देंगे जिससे किसी प्रकार का विवाद न हो पाए। विवाद की संभावना खत्म करने के लिए पूरी गंभीरता से परिणाम का परीक्षण हो रहा है। वहीं यूपीपीएससी की इस गोपनीय कार्रवाई ने परिणाम जल्द जारी होने की दशा में भी नियुक्तियों के बाधा उत्पन्न कर दी है। इसके आसार अधिक हैं कि मार्च माह के बाद चुनाव आचार संहिता लग जाएगी, जबकि जिस तरह से यूपीपीएससी का रवैया है उससे कुल चौदह विषयों के परिणाम विषयवार जारी किए तो कम से कम एक माह का समय लग सकता है। इससे बड़े विषय सबसे बड़े विषय सामाजिक विज्ञान का रिजल्ट स्वतंत्र रूप से और इसके बाद कम अभ्यर्थी वाले दो से तीन विषयों के परिणाम एक साथ देने की तैयारी है। तो यहाँ पर स्पष्ट है, सबसे पहले यदि परिणाम परिणाम आएगा तो वह सामाजिक विज्ञान का आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन अभी तक तो रिजल्ट का कोई भी अता पता नहीं है। अनुमानित तौर पर अभ्यर्थियों का कहना है कि मार्च अंत तक सभी विषयों के परिणाम जारी भी हुए तो स्कूलों में नियुक्ति पाने के लिए आचार संहिता खत्म होने का इंतजार करना पड़ेगा, जिससे भर्ती तेजी से करने की भी सरकार की योजना भी धरी रह जाएगी। तो यहाँ पर lt grade शिक्षक भर्ती के रिजल्ट को लेकर न्यूज़ है, जिसमें यदि ये विवाद से बचेगी तो चुनाव से प्रभावित जरूर हो ज़रूर होगी। तो lt grade शिक्षक भर्ती के रिजल्ट की latest news हमने आपको अपडेट करा दी है। तो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.